हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही Delicious Chicken Potato Curry. ये बहुत ही जायकेदार रेसिपी है, तो चलिए इस रेसिपी को ट्राई करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे वन के जी चिकन लिया है। इसमें मैंने ऐड किया है turmeric powder half teaspoon, salt half teaspoon और चिकन के पीसेस मैंने बड़े रखे हैं। इसे मिक्स करके अच्छे से मैरिनेट कर दे फिफ्टीन मिनट। जब तक चिकन मैरिनेट होता है चलिए पटेटो बॉईल कर लेते हैं। इसके लिए मैंने प्रेशर कुकर में आलू ऐड किया है, साथ में ऐड किया है one teaspoon red chilli powder, half teaspoon से थोड़ा कम सॉल्ट, हाफ टी स्पून यहाँ पे garam masala powder, half teaspoon ginger garlic paste, one tablespoon दही, साथ में ऐड किया ऑरेंज रेड फूड कलर। इसके बाद इसमें ऐड कर दे केवड़ा वाटर। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे ऐड किया है one and half glass water. मैंने यहाँ छः बड़े साइज़ के आलू को टू पीसेस में कट करके अच्छे से वॉश कर लिया था। इसे टू विसल आने तक प्रेशर कुकर को लिड लगा के कुक कर ले। नेक्स्ट एक पैन में two tablespoon oil add कर दे, मस्टर्ड ऑयल ऐड कीजिएगा। जब ये गर्म हो जाए तब मैरिनेटेड चिकन ऐड कर दे। चिकन ऐड करने के बाद मीडियम फ्लेम पे इसे पाँच मिनट फ्राई कर लेंगे। पाँच मिनट के बाद चिकन को बाउल में ट्रांसफ़र कर लें। पाँच मिनट में आलू भी बॉईल हो गया है, तो अब आलू को निकाल लेंगे हम एक बाउल में और पानी को फेंकेंगे नहीं, ये पानी हम यूज़ करेंगे। नेक्स्ट एक पैन में ऑयल ऐड कर दे, one tablespoon potato add कर दे। उसके बाद इसे सिर्फ दो मिनट फ्राई कर ले मीडियम फ्लेम पे। दो मिनट के बाद इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर ले और साइड रख दे। चिकन और पटेटो दोनों फ्राई हो चुका है। गैस का फ्लेम कर दे ऑन। एक वेसल में half cup mustard oil add कर दे और इसे गर्म कर ले। गर्म होने के बाद मैंने यहाँ पे टू मीडियम साइज़ के स्लाइस्ड अनियन ऐड किया है। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक नहीं, बिल्कुल ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो प्याज का कलर ब्राउन हो चुका है, तो इस टाइम पे ऐड कर दे two tablespoon ginger garlic paste और इसे वन मिनट सौटे कर लेंगे। जिंजर गार्लिक को वन मिनट सौटे करने के बाद मैंने यहाँ पे बड़े साइज़ के दो प्याज को ग्राइंड करके ऐड कर दिया है। इसके बाद मैंने इसे मीडियम फ्लेम पे दो मिनट भून लिया है। दो मिनट भूनने के बाद इसमें one tablespoon salt add कर दे। सॉल्ट आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अगेन इसे पाँच मिनट और भून लेंगे मीडियम फ्लेम पे। पाँच मिनट के बाद इसमें ड्राई स्पाइसेस ऐड करेंगे। हाफ टी स्पून से थोड़ा कम मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड किया है, मिर्च पाउडर ऐड किया है यहाँ पे वन टीस्पून, वन टीस्पून यहाँ पे ज़ीरा powder, half teaspoon black pepper powder, one tablespoon coriander powder, one teaspoon garam masala powder. इसे एक मिनट सौटे कर लिया है। एक मिनट सौटे करने के बाद इसमें मैंने ऐड किया थोड़ा सा पानी और पानी ऐड करने के बाद इसे अगेन पाँच मिनट भून ले। इन सारे प्रोसेस में मीडियम फ्लेम पे ही आप गैस को रखिएगा। पाँच मिनट के बाद मैंने यहाँ पे ऐड किया है टू टेबल स्पून दही। मसाला अच्छे से भून चुका है, बस अब दही को भूनना है, तो इसे सिर्फ दो मिनट भूनेंगे। दही को मसाले में मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे मिंट लीव्स ऐड किया है थोड़ा सा।
दो मिनट के बाद इसमें ऐड कर दे चिकन फ्राइड वाला और उसके बाद इसे आठ से नौ मिनट तक हम मीडियम फ्लेम पे इसे भून लेंगे, तब तक जब तक इसका मसाला बिल्कुल अच्छे से ड्राई ना हो जाए। तो आठ से नौ मिनट के बाद चिकन बहुत ही अच्छे से भून चुका है। आप इस चिकन को रोटी के साथ भी खा सकते हैं अभी। तो अब भूनने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे आलू, जिसे हमने बॉईल भी किया था और थोड़ा सा फ्राई भी किया था। तो इसे ऐड करने के बाद जो पोटैटो बॉईल करने टाइम पानी ऐड किया था ना, वो पानी ऐड कर दें यहाँ पे। पानी ऐड करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर ले और इसमें एक बॉईल आने दें। जब इसमें वन बॉयल आ जाए तब इसमें ऐड कर दे चिकन मसाला पाउडर। उसके बाद इसे मिक्स कर ले और लीड लगा दे और मीडियम फ्लेम पे, मीडियम टू लो फ्लेम पे हम इसे 10 मिनट कुक करेंगे, बिल्कुल लो फ्लेम पे। तो इतनी मिनटों की मेहनत के बाद finally delicious chicken curry ready है। तो जाइए इस रेसिपी को ट्राई कीजिए and thank you for watching my video.